आज बनने जा रही है मसाला करारी भिंडी। जो भी इसे खाएगा वो आपकी एक बार तारीफ़ ज़रूर करेगा, क्योंकि ये है ही इतनी स्वादिष्ट।
हाय फ्रेंड्स, Kamini ki kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आइए आगे देख लेते हैं।
तो ये हमने 250 ग्राम भिंडी ले ली है। भिंडी लेते समय आप ये ज़रूर ध्यान रखें कि भिंडी सॉफ्ट ही लें आप। तो हमने इनको धो के पोंछ के ले लिया है। अब मैं इसको आपको काट के बताती हूँ। बस हम इसको भिंडी के दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। दूसरी भिंडी में भी आपको बताती हूँ इस तरीके से। अगर भिंडी ज़्यादा लंबी है तो इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। हमने भिंडी को ले लिया है काट करके। अब भिंडी में हम डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बेसन और हाफ चम्मच मैं थोड़ा सा और डालूँगी। अभी हम इसको मिक्स कर लेंगे, फिर हम और बेसन इसमें ऐड करेंगे। अभी हम एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच बेसन और डालेंगे। थोड़ा सा बेसन मैं इसमें और डालूँगी। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारा बेसन और मसाले आपस में मिल जाएं। ये हमारा मिल गया है। अब हम इसको कर देंगे कवर और इसको मैग्नेट होने के लिए रख देंगे। अभी हमने प्याज ले ली है, इसको चार पार्ट में डिवाइड करके और इसकी पेटल्स हमने निकाल ली है। इस तरीके से लंबी लंबी हमारी पेटल्स निकल जाएंगी। तो ये हम आप ले लें इसको। अब हमारी भिंडी मैग्नेट हो गई है। देखिए कितनी बढ़िया, पहले ड्राई ड्राई सी थी, अब ये अपने आप मैग्नेट हो गई है। अब हमने यहाँ ऑयल गरम होने के लिए रख दिया है। अब हम अपनी भिंडी को इसमें डालेंगे। अब हम अपनी भिंडी को कर लेंगे फ्राई। यकीन मानिएगा, अगर आप इस तरीके से किसी भी छोटे-मोटे फंक्शन में अगर आप इस तरीके से भिंडी बनाएंगे तो आपकी पार्टी में ये भिंडी चार चांद लगा देगी। बहुत स्वादिष्ट बन करके तैयार होती है। तो हमने जो भिंडी उसमें डाली तो ये बेसन हमारा थोड़ा सा बच गया है, जो मैग्नेट किया था हमने भिंडी को। तो इसी को हम इसमें डाल लेंगे कटोरी में और इसमें हम दो तीन चम्मच दही डाल के इसको हम फेंट लेंगे इसी तरीके से। इसको अच्छे से फेंटें ताकि ये पतला हो जाए।
हम भिंडी को एक बार चेक कर लेते हैं, हमारी भिंडी अभी पक रही है। ये देखिए, ये बहुत स्वादिष्ट भिंडी बन कर के तैयार होती है। ये देखिए, हमारी भिंडी फ्राई हो गई है। अब हम इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। देखिए कितना प्यारा कलर इसमें आ गया है। अब हमने ये भिंडी निकाल ली है। अब हम इसको रख देंगे साइड में। जो हमने ऑयल लिया था इसको हमने कम कर लिया है। अब इसमें हमने प्याज डाल दिया है। प्याज को हम थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। इसको भी हम चला लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे नमक। थोड़ा ही नमक डालें क्योंकि हमने पहले डाला था नमक। और यहाँ पे थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, बहुत थोड़े थोड़े मसाले डालेंगे। थोड़ा सा गरम मसाला, बहुत थोड़ा सा, और थोड़ा सा धनिया पाउडर। अब हम इसको चला लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मसाले अच्छे से पक जाएँ। अब हम इसमें डाल देंगे अपना मैग्नेट किया हुआ दही और बेसन। अब इसको भी कर देंगे हम मिक्स। देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। ये देखिए बहुत टेस्टी भिंडी ये बन करके तैयार होती हैं। एक बार आप इस तरीके से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब हम इसको कवर कर देंगे। देखिए कितना बढ़िया हमारा मसाला भुन करके रेडी हो गया है। कलर भी बढ़िया आ गया है। ये देखिए अब हम इसमें अपनी फ्राई की हुई भिंडी डाल देंगे। अब इसको कर देंगे मिक्स। ये देखिए अब इसको भी हम दो से तीन मिनट तक कवर कर देंगे।
ये देखिए, कितनी बढ़िया हमारी भिंडी करारी करारी बनके रेडी हो गई है। ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब हम इसमें डाल देंगे आमचूर पाउडर। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें नींबू भी डाल सकते हैं। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब हम इसको सर्व कर लेंगे। देखिए कितनी प्यारी हमारी भिंडी बन करके तैयार हुई है। ये जितनी टेस्टी देखने में लगती है, उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में बहुत टेस्टी है। आ गया ना आपके मुंह में भी पानी। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर।